हेलो फ्रेंड्स, बहुत ही सुंदर, स्वादिष्ट और डिजाइनर रेसिपीज़ वाले हमारे YouTube channel meals and gadgets में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम thandai syrup बनाएंगे। हम लोगों को जब भी घर में ठंडाई बनानी होती है तब हम लोग बाज़ार से महंगी ठंडाई की बोतल खरीद कर लाते हैं। बाज़ार से आने वाली ठंडाई की बोतल में सौंफ और काली मिर्च के सिवाय कुछ नहीं होता है। इसलिए आज के बाद जब भी आपका ठंडाई पीने का मन करे तब आप ठंडाई को हमारे द्वारा बताए गए तरीके से घर में बनाएं। आपको ठंडाई बहुत सस्ती, स्वादिष्ट और बिल्कुल प्योर मिलेगी। हमारे द्वारा बताए गए तरीके से आप ठंडाई को एक बार घर में बनाकर रख लें और पूरी गर्मी ठंडाई पीने का आनंद लें। तो चलिए देखते हैं आज हमें ठंडाई बनाने के लिए किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत होगी। ठंडाई के सभी इंग्रेडिएंट्स की नाप हमने 250 ग्राम वाले कप से की है। ठंडाई बनाने के लिए हमने वन फोर्थ कप बादाम लिया है, 200 ग्राम महीन सौंफ ली है। यदि आप चाहें तो ठंडाई बनाने के लिए आप मोटी सौंफ का भी प्रयोग कर सकते हैं। दो टेबल स्पून खसखस या पोस्ता लिया है। वन फोर्थ कप खरबूजे का बीज लिया है। एक छोटा सा टुकड़ा जायफल का लिया है। बारह धागे केसर के लिए हैं। एक पत्ती जावित्री, आधा कप गुलाब की सूखी पत्ती और दो टेबल स्पून दक्कनी मिर्च ली है। आप दक्कनी मिर्च की जगह काली मिर्च का भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन दक्कनी मिर्च स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी होती है। दक्कनी मिर्च का प्रयोग करने से पुराने से पुराना सरदर्द सही हो जाता है। हमने ठंडाई में डालने के लिए सात हरी इलायची और सात लौंग भी ली हैं। यदि आप चाहें तो इलायची की मात्रा डबल कर सकते हैं, इससे ठंडाई का टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा। इसके अलावा हमने वन फोर्थ कप बादाम और आधा कप मखाना लिया है। अब सबसे पहले हम बादाम को एक बोल में डालकर पानी में भिगो देंगे। हमने बादाम को पानी में भिगो दिया है। ठंडाई बनाने की बाकी सामग्री को हम दूसरे बोल में पानी में भिगो देंगे। देखिए, हम दूसरे बोल में ठंडाई बनाने के सारे इंग्रेडिएंट्स डाल रहे हैं। हमने बोल में मखाना, सौंफ, काजू, पोस्ता, खरबूजे के बीज, दक्कनी मिर्च, गुलाब की पत्ती, लौंग, इलायची, जावित्री आदि सभी मटेरियल को डाल दिया है। अब इस सभी सामग्री को हम पानी से भिगो देंगे। इस सामग्री को हमने डेढ़ कप पानी से भिगोया है। अब इस भीगी हुई सामग्री को हम दो घंटे के लिए ढककर रख देंगे। दो घंटे बाद ये सभी मटेरियल फूल कर तैयार हो जाएगा। बादाम आप छील कर भी प्रयोग कर सकते हैं और बिना छीले भी प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि आखिरी में तो इन सभी आइटम्स को पिसना ही है। हमने थोड़े बादाम छील लिए हैं और थोड़े बादाम बिना छीले रखे हैं। बादाम को हम पानी से निकाल कर मिक्सर ग्राइंडर में डाल देंगे। हमने मिक्सी में बादाम पानी से निकाल कर डाले हैं, लेकिन दूसरे बोल में जो मटेरियल भीग रहा है उसे हमें पानी सहित मिक्सी में पीसना है। हमने दूसरे बोल से थोड़ी सी सामग्री पानी सहित मिक्सी जार में डाल दी है।
अब हम मिक्सी जार का ढक्कन बंद करके इस मटेरियल को पीस कर इसका एक बारीक पेस्ट बना लेंगे। फ्रेंड्स, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और सही समय पर हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें। मिक्सी जार में डाली हुई हमारी सामग्री पिसकर तैयार हो चुकी है। पीस कर तैयार करे गए इस बैटर को हम स्टेनर में डालकर छान लेंगे। पूरा मटेरियल पीसने के दौरान हमारा करीब एक कप पानी लग जाएगा, क्योंकि हमें मिक्सी जार में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इस मटेरियल को थोड़ा थोड़ा पीसना है। जार के मटेरियल को हमने स्टेनर में डालकर छान लिया है। अब हम थोड़ा सा पानी मिक्सी जार में डालेंगे, घुमाएंगे और इसे स्टेनर में डाल देंगे। इसके बाद इस मटेरियल को भी हम छान लेंगे। हम अपने बच्चों के दूध का टेस्ट बढ़ाने के लिए कॉम्प्लान, बॉर्नविटा और पता नहीं क्या क्या चीज़ें दूध में मिलाकर उन्हें पिलाते हैं। अब की बार आप बच्चों को दूध में ये घर की बनी हुई प्योर ठंडाई मिलाकर पिलाएं तो बच्चों का स्वास्थ्य तो बनेगा ही, उन्हें स्वाद भी आएगा और वो दूध भी मन से पिएंगे। पिसे हुए मटेरियल को छानने के बाद छलनी में बचे हुए मोटे पार्ट को हम एक बोल में निकाल लेंगे। अब एक बार फिर से हम भिगोए हुए मटेरियल को मिक्सी जार में डालेंगे और इसे मिक्सी जार में डालकर पीस लेंगे। पीसने के बाद इस पेस्ट को हम छान लेंगे। पेस्ट को छानने के बाद जो मोटा मटेरियल निकलेगा उसे हम एक बोल में निकाल लेंगे। इस तरह से पूरा मटेरियल हम तीन बार में पीस लेंगे। क्योंकि हमने ठंडाई के मटेरियल को पीसने के लिए छोटा जार लिया है, इसलिए हमें इसे तीन बार में पीसना पड़ा। यदि आप इसे बड़े जार में पीसेंगे तो ये एक बार में पिस जाएगा। हमने पूरे मटेरियल को थोड़ा थोड़ा पानी डालकर पीस लिया है और पीसने के बाद इसे छान लिया है। छानने के बाद निकले हुए मोटे पार्ट को हमने एक बोल में शिफ्ट कर दिया है। अब हमें पूरे मटेरियल को छानने से जितना भी मोटा पार्ट प्राप्त हुआ है उस पूरे मोटे पार्ट को हम मिक्सी जार में डाल देंगे। हमने स्टेनर से निकले हुए पूरे मोटे पार्ट को मिक्सी जार में भर दिया है। अब हम मिक्सी जार में थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डालकर इस मोटे पार्ट को भी हम पीस लेंगे। मोटे पार्ट को पीसने के बाद इस मोटे पार्ट को भी हम स्टेनर में डालकर छान लेंगे। देखिए, पिसे हुए मोटे पार्ट को पीस कर छानने के बाद हमारे पास फिर से थोड़ा सा मोटा पार्ट बच गया है। अब सबसे आखिरी में बचे हुए इस थोड़े से मोटे पार्ट को हम एक एयर टाइट बॉक्स में रख देंगे और इसके बाद इस एयर टाइट बॉक्स को हम फ्रिज में रख देंगे। इस मटेरियल का प्रयोग हम सब्जी की बढ़िया ग्रेवी बनाने के लिए करेंगे। हमारा ठंडाई का फाइन बैटर अब तैयार हो चुका है। अब हम इसे ढककर रख देंगे। इसके बाद अब हम एक कढ़ाई में एक किलो शक्कर डालेंगे। देखिए, हमने कढ़ाई में एक किलो शक्कर डाल दी है। इसके बाद हम कढ़ाई में ठंडाई का पूरा बैटर डाल देंगे। बैटर वाले बोल में हम आधा कप पानी डालकर घुमाकर इसे भी कढ़ाई में डाल देंगे। अब हम मीडियम फ्लेम पर इसे लगातार चलाते हुए चीनी गलने तक पकाएंगे। फ्रेंड्स, हमारे चैनल Meals and Gadgets पर सौंफ का शरबत, ठंडाई का प्रीमिक्स और कई तरह के शेक्स और आइसक्रीम के वीडियो पड़े हुए हैं।
आप केवल यूट्यूब पर जाएं, हमारे चैनल का नाम लें, रेसिपी का नाम लें, रेसिपी आपके सामने खुल जाएगी। चीनी अब गल चुकी है। अब हम इसमें दो पिंच येलो फूड कलर डालेंगे। अब हम इस मटेरियल को अच्छे से चलाकर मिला देंगे और इसमें उबाल आने देंगे। पकते पकते हमारा मटेरियल गाढ़ा होना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें एक बटा आठ टी स्पून साइट्रिक एसिड डालेंगे और एक पिंच ऑरेंज फूड कलर डालेंगे। साइट्रिक एसिड नींबू का सत्त होता है। इसे चीनी में डालने से चीनी क्रिस्टलाइज नहीं होती है। ठंडाई के सिरप में साइट्रिक एसिड डालने के बाद ठंडाई का सिरप जमेगा नहीं। अब हम इस सिरप को सात से आठ मिनट तक मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए पकाएंगे। अभी ये सिरप पतला लग रहा है। सात से आठ मिनट तक पकने के बाद जब ये सिरप ठंडा हो जाएगा तब ये गाढ़ा भी हो जाएगा। पकाते समय यदि इस सिरप के ऊपर झाग आ जाए तो इसे कलछी से हटा दें। हमारा ठंडाई का सिरप पककर तैयार हो चुका है और अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर रहे हैं। अभी ये गुनगुना है। गुनगुना होने पर इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी है। ठंडाई का सिरप जब ठंडा हो जाएगा तब ये और गाढ़ा हो जाएगा। अब इस गुनगुने सिरप को हम कीप की सहायता से एक बॉटल में भर रहे हैं। बॉटल में भरने के बाद हम इस पर नेट लगा कर रख देंगे। इसके ठंडा हो जाने पर ही हम इस पर ढक्कन लगाएंगे। बताए गए मटेरियल से हमारा सवा बॉटल ठंडाई का सिरप तैयार हुआ है। ठंडाई के इस तैयार सिरप को आप एक महीने तक बहुत आराम से रखकर प्रयोग कर सकते हैं। अब हम आपको ठंडाई के सिरप से thandai banana बताएंगे। इसके लिए सबसे पहले हम मिक्सी जार में आधा गिलास दूध डालेंगे, दो टेबल स्पून ठंडाई का सिरप डालेंगे। हमने मिक्सी जार में दूध और ठंडाई का सिरप डाल दिया है। अब हम मिक्सी जार में चार पांच आइस क्यूब्स डालेंगे। मिक्सी जार में सभी मटेरियल डालने के बाद हम मिक्सी को चलाकर इस मटेरियल को चर्न कर लेंगे। देखिए हमारी बहुत ही टेस्टी ठंडाई अब तैयार हो चुकी है। इसे हम एक गिलास में शिफ्ट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ठंडाई में कितना अच्छा झाग आया है। ठंडाई को ग्लास में शिफ्ट करने के बाद हम इस पर ऊपर से कटे हुए मेवे की गार्निशिंग करेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, फाइनली हमारी ठंडाई बनकर तैयार हो चुकी है। फ्रेंड्स, हमारी ठंडाई बहुत अच्छी बनकर तैयार हुई है। बाज़ार में मिलने वाली कोई भी ठंडाई इसके मुकाबले में नहीं है। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, आप एक बार इस ठंडाई को बनाकर ज़रूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, यदि आप हमारे द्वारा बताई गई विधि से ठंडाई को घर में बनाएं तो हमें प्लीज़ कमेंट करके अवश्य बताएं ये आपको कैसी लगी। हमें आपके अमूल्य सुझाव और कमेंट्स का इंतजार रहता है। फ्रेंड्स, यदि आपको हमारी thandai banane ki recipe का वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। हमारी अन्य स्वादिष्ट रेसिपीज़ के वीडियो के लिंक इस वीडियो के अंत में और आई बटन में पड़े हुए हैं। Thank you for watching.